Hi friends, today we can discuss about India GK. आजकल के एग्ज़ाम्स में India G.K का बहुत ही अच्छा रोल हो गया है। तो स्टूडेंट्स की बड़ी प्रॉब्लम्स होती है कि India G.K में क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, तो इसलिए ये मैं आपको India G.K की स्ट्रेटजी बना रहा हूँ और स्टेप बाय स्टेप फिर नेक्स्ट वीडियोज़ में आपको टोटल India G.K cover हो जाएगी। तो first of all we can discuss about India GK कि India G.K में कितने सेगमेंट होते हैं। तो देखिए India G.K में अगर स्टडी के अकॉर्डिंग देखें तो तीन सेगमेंट्स में हम इसको बांट के पढ़ सकते हैं। First segment static portion, static को हम ओल्ड जीके भी कह सकते हैं। And second current affair, current affair and awareness both equal. And third is general science. ये तीन सेगमेंट्स India G.K के कंप्लीट ब्रॉड तरीके से बांट दिए गए हैं। <clears throat> Static में फर्स्ट पार्ट आता है हिस्ट्री का। हिस्ट्री में आजकल के एग्जाम में कल्चर भी आता है। कल्चर कोई अलग सब्जेक्ट नहीं है, हिस्ट्री का ही एक पार्ट है। अगर देखा जाए तो हिस्ट्री के जो तीन बड़े-बड़े पार्ट हैं, एंशिएंट, मिडेवल और मॉडर्न, तो एंशिएंट और मिडेवल हिस्ट्री का जो पार्ट है उसमें कल्चर इंक्लूड हो जाता है। मॉडर्न हिस्ट्री में कल्चर का बहुत कम पार्ट होता है। इसके अलावा दूसरा सेगमेंट है आपका स्टैटिक पार्ट में पॉलिटी। पॉलिटी में स्पेशली कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से बहुत सारे सवाल आते हैं। And third segment is geography. Geography में एक तो इंडिया सेंस और एक फिजिकल ज्योग्राफी वर्ल्ड लेवल की। फोर्थ सेगमेंट है आपका एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट में आपको specially ecology, climate change and environment conference जो है इंडिया एंड अब्रॉड, जितने भी वर्ल्ड लेवल पे जिन एनवायरनमेंट से जुड़े हुए कॉन्फ्रेंसेज होते हैं उनसे भी एक दो सवाल से एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा economics and final is computer. ये कंप्लीटली मोटे-मोटे सब्जेक्ट हुए आपके स्टैटिक पार्ट में। तो हिस्ट्री, हिस्ट्री के साथ culture, polity with constitution, geography, India and physical जो वर्ल्ड लेवल की ज्योग्राफी है।
एनवायरनमेंट में ecology, climate change, environment conferences, India and abroad level के, इसके साथ इकोनॉमिक्स एंड कंप्यूटर, ये आपके टोटली स्टैटिक पार्ट के सब्जेक्ट्स हैं। करंट अफेयर में अगर बात करें तो जो टोटली अपने स्टैटिक पार्ट के जो सब्जेक्ट्स हैं, इनमें लास्ट वन ईयर में जो चेंजेस हुआ है, हिस्ट्री में जो नई खोज हुई है, पॉलिटी में जो संविधान में कुछ अमेंडमेंट्स हुए हैं, ज्योग्राफी में कुछ चेंजेस हुआ है, एनवायरनमेंट में कुछ चेंजेस हुआ है, उसी प्रकार से इकोनॉमिक्स एंड कंप्यूटर में जो जो चेंजेस हुआ है, सारा का सारा पार्ट वन ईयर का करंट अफेयर में शामिल हो जाता है। इसके अलावा करंट अफेयर में जो अलग सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे आपको, एक तो स्पोर्ट्स आता है, एग्जाम्स में स्पोर्ट्स के सवाल आते हैं बेसिकली। इसके अलावा फ्लैगशिप, सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी योजनाएँ हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट में भी जो योजनाएँ लागू की गई हैं वो भी परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। इसके साथ ही अवार्ड्स, देखिए अवार्ड्स एक तो इंडियन गवर्नमेंट्स प्रोवाइड करती है, जैसे भारत रत्न हुआ, पद्म विभूषण हुआ, पद्म भूषण और पद्मश्री, चार अवार्ड इंडियन गवर्नमेंट के। उसके अलावा और जितने भी सेक्टर्स में नए नए अवार्ड्स दिए जाते हैं उनसे भी एक दो जनरली सवाल पूछे जाते हैं। इसके अलावा डेज, कोई ना कोई खास डे हर दिन सेलिब्रेट होता है, तो आजकल के एग्जाम्स में उनमें से भी सीधे सवाल पूछ लिए जाते हैं और जनरली थीम्स से सवाल आने लग गए हैं डेज से भी। इसके अलावा बुक्स, करंट अफेयर में जो बुक बहुत ही चर्चा में रहती है उससे सवाल निकल के आपके सामने आ जाते हैं एग्जाम्स में। ये आपका करंट अफेयर के पार्ट हुए इन सेगमेंट्स के अलावा। तो हम यूँ कह सकते हैं current GK is a very broad subject, जिसमें आपके सारा स्टैटिक पार्ट भी शामिल होगा, उसके अलावा ये भी आपका करंट अफेयर में आ जाता है। और साथ ही साथ जनरल साइंस में जो भी चेंजेज आता है साइंस टेक को लेकर, वो सारा का सारा आपका करंट अफेयर में इंक्लूड हो जाता है। जनरल साइंस की हम बात करें तो जनरल साइंस में एक तो आपका सब्जेक्ट शामिल होता है फिजिक्स, एक biology, chemistry and space technology, और एक आपके इंडियन गवर्नमेंट ने कई सारे कंट्रीज के साथ मिलकर प्रैक्टिस किए, वॉर प्रैक्टिस किए, तो युद्धाभ्यास, ये भी आपके जनरल साइंस में ही आ जाते हैं। तो कहने का तात्पर्य जनरल साइंस में आपके मोटे-मोटे पांच सेगमेंट हो गए। पांच सेगमेंट सभी से सवाल आते हैं। जनरली कई बार केमिस्ट्री से सवाल नहीं आते, लेकिन बायो से आ जाते हैं, फिजिक्स से आ जाते हैं, तो अब इनमें से एक भी सेगमेंट को नहीं छोड़ सकते। फाइनली ये आपका India G.K को कंप्लीटली कवर करने का एक पोर्शन है।
इसके माध्यम से एक एक सेगमेंट को आपको कवर करना होगा। कोई भी सेगमेंट ऐसा नहीं है जिसको हम परीक्षाओं में छोड़ दें, क्योंकि डेफिनेटली जिस सेगमेंट को आप छोड़ेंगे परीक्षा में वहीं से सवाल आने की संभावना पूरी पूरी होती है। अब देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि हिस्ट्री एंड कल्चर में आपके क्या पार्ट शामिल होते हैं। उसी प्रकार से हम पॉलिटी पे चर्चा करेंगे, ज्योग्राफी पे चर्चा करेंगे, एनवायरनमेंट पे चर्चा करेंगे, इसके साथ ही इकोनॉमिक्स एंड कंप्यूटर, इन पे हम जनरली चर्चा करेंगे। तो अभी मैं आपको हिस्ट्री के बारे में बताता हूँ। तो अब हम बात करते हैं हिस्ट्री एंड कल्चर की, कि हिस्ट्री एंड कल्चर में जनरली क्या-क्या पढ़ना पड़ता है एग्जाम्स के अकॉर्डिंग। तो देखिए, हिस्ट्री के तीन पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट जिसको हम एंशिएंट हिस्ट्री बोलते हैं, and second medieval history, and third modern history. Modern history with Indian struggle for independence, कि स्वतंत्रता के लिए जो संघर्ष हुआ है वो भी मॉडर्न हिस्ट्री का अगला स्टेप आता है गांधी एज के समय का। तो इस प्रकार से हिस्ट्री के आपके तीन पार्ट हुए, एंशिएंट, मिडेवल और मॉडर्न। परीक्षाओं में आजकल मॉडर्न हिस्ट्री का खासा रोल हो गया है। मिडेवल हिस्ट्री के सवाल बहुत ही कम पूछे जाते हैं। एंशिएंट हिस्ट्री में कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे इंडस वैली हुआ, इसके साथ ही Jainism and Buddhism and Maurya periods, Gupta period के भी एक दो सवाल कई बार परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। तो ancient history and modern history is a very important part of present time examinations. अब हम बात करते हैं कल्चर की। देखिए, कल्चर कोई अलग सब्जेक्ट नहीं है, कल्चर एक हिस्ट्री का ही पार्ट है। इस कल्चर में जो सब्जेक्ट्स स्टडी के अकॉर्डिंग अपन बांटना चाहें तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक तो होता है आर्ट, इसके साथ ही literature, and third is architecture. ये तीन मोटे-मोटे पार्ट हैं आपके कल्चर के। एंड फोर्थ अगर बांटना चाहें तो एक पार्ट आता है रिलीजन। अब देखिए, कल्चर में एक तो आर्ट पार्ट हुआ, इसके साथ लिटरेचर हुआ, आर्किटेक्चर एंड रिलीजन। अब आर्ट में क्या-क्या शामिल होंगे तो देखिए, जनरली इंडियन आर्ट में एक तो आपकी पेंटिंग्स होंगी, चित्रकलाओं से सवाल कभी-कभार निकल के सामने आ जाते हैं। इसके साथ ही अगर बात करें तो लिटरेरी फॉर्म, कि जो भी साहित्य लिखा जाता है वो भी एक कल्चर है। इसके साथ ही पॉटरी आर्ट, हैंडीक्राफ्ट्स, Music and dance form, ये आपके आर्ट में कंप्लीट इंक्लूड हो जाते हैं। देखिए डांस एक तो क्लासिकल डांस है और एक स्टेट के कुछ स्पेशली डांस है जो परीक्षाओं में कई बार पूछ लिए जाते हैं। म्यूजिक से भी कई बार राग वगैरह से सवाल आ जाता है। हैंडीक्राफ्ट्स कई स्टेट में कुछ चीज़ें स्पेशली बनाई जाती हैं तो वो हैंडीक्राफ्ट्स वहाँ के लिए फेमस है। पॉटरी से कई बार सवाल इंडस वैली से एंड मौर्यन पीरियड से सवाल आ जाते हैं। लिटरेरी फॉर्म एंशियंट हिस्ट्री से लेकर मॉडर्न हिस्ट्री तक बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं, तो वहाँ साहित्य लेखन से भी सवाल आते हैं। इसके बाद करें पेंटिंग की, तो पेंटिंग में मोस्ट ऑफ स्कल्पचर के सवाल आते हैं कि जो मूर्ति कला है, मूर्ति कला का संबंध यूँ समझिए टेम्पल आर्किटेक्चर से, तो इसका रिलेशन हो जाएगा आपका टेम्पल आर्किटेक्चर कि जो स्थापत्य कला की मंदिर निर्माण शैलियाँ हैं वो वहाँ से मूर्ति कला और मूर्ति कला से आपकी पेंटिंग्स, तो ये वहाँ आप लिंक कर देंगे तो इस प्रकार से आपका ये आर्ट का फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। आर्ट के साथ साथ आपका लिटरेचर हुआ एंड फिर बचता है आपका आर्किटेक्चर कि आर्किटेक्चर में किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। तो आर्किटेक्चर में अगर बात करें तो फर्स्ट एक तो सवाल आते हैं पैलेस कि पुराने जो भारतीय इतिहास के कुछ किंग हैं उन्होंने उनके अपने महल बनवाए गए थे, तो उन महल से सीधे सीधे कई बार सवाल आते हैं परीक्षाओं में। इसके साथ ही केव कि कई सारे शासकों ने भिक्षुओं के लिए बहुत सारी गुफाओं का निर्माण करवाया था, जिनमें स्पेशली बुद्धिज्म मंक्स और जैनिज्म मंक्स, इसके अलावा ब्राह्मणिज्म मंक्स के लिए भी कुछ केव्स बनाई गई थी, तो वो भी आपका आर्किटेक्चर का एक प्लान है। इसके साथ ही बेसिकली टेम्पल आर्किटेक्चर, देखिए मंदिर निर्माण की परंपरा अगर देखा जाए तो एंशियंट हिस्ट्री में गुप्त पीरियड में स्टार्ट हो जाती है। गुप्त पीरियड से पहले मंदिर का कोई उल्लेख नहीं होता है और टेम्पल आर्किटेक्चर में गुप्त पीरियड से बहुत सारे टेम्पल बनने लग जाते हैं और इस प्रकार से टेम्पल आर्किटेक्चर को पूरे इंडिया में अगर डिवाइडेशन करके देखें तो तीन शैलियाँ बनती हैं, नागर, द्रविड़ और वेसर। तो उसमें अपन जब टेम्पल आर्किटेक्चर पढ़ेंगे तो एक एक टेम्पल के बारे में आपको पूरा डिटेल यूट्यूब पे अवेलेबल हो जाएगा। तो फाइनली ये आपका हिस्ट्री एंड कल्चर का पार्ट है। अब देखिए हिस्ट्री एंड कल्चर एक बहुत ही बड़ा सा सब्जेक्ट है। परीक्षाओं में जो सवाल आते हैं मोस्ट ऑफ स्टूडेंट कहाँ गलती करते हैं कि एंशियंट हिस्ट्री, एंशियंट हिस्ट्री को तो पढ़ लेते हैं, मिडेवल हिस्ट्री को बेसिकली पढ़ लेते हैं, लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री पे वो ध्यान नहीं देते हैं। जबकि परीक्षाओं में modern history is a very important. अगर यूपीएससी और आरपीएससी की बात करें तो एंशियंट हिस्ट्री और मिडेवल हिस्ट्री में ओनली आर्ट एंड कल्चर आता है, बाकी जो बेसिक फैक्ट हैं बाकी सारे एग्जाम्स में कवर होते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री से सभी एग्जाम्स में सवाल आते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट आपका मॉडर्न हिस्ट्री का होता है। तो इस प्रकार से मैं ये कहना चाहूँगा कि हिस्ट्री एंड कल्चर में जनरली जो रेलवे एसएससी एग्जाम्स में उनमें आप आर्ट, लिटरेचर और आर्किटेक्चर को क्लियर करिएगा। बाकी जो और एग्जाम्स हैं यूपीएससी एंड आरपीएससी, उसमें आपको एंशिएंट हिस्ट्री और मिडेवल हिस्ट्री का तो कल्चर पढ़ें और मॉडर्न हिस्ट्री की पूरी डिटेल्स इवेंट्स पढ़ें और उसके साथ साथ ही आर्ट एंड कल्चर को पूरा करें। अब नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि पॉलिटी में क्या पार्ट शामिल होंगे। अब देखिए, जिस प्रकार से आपने हिस्ट्री एंड कल्चर को देखा कि history and culture is a very broad subject, उसी प्रकार से ज्योग्राफी के दो सेगमेंट्स हैं। स्टडी के अकॉर्डिंग अपन ज्योग्राफी को दो पार्टों में भाग बांटेंगे। First is physical geography and second Indian geography. अब देखिए, Indian geography is a very important, क्योंकि एग्जाम्स इंडिया में होंगे तो जनरली बेसिक्स इंडिया की ज्योग्राफी तो आपको आनी चाहिए। इंडिया ज्योग्राफी में एक तो लोकेशंस, कि इंडिया की लोकेशन कहाँ है और इसके नेबरहुड जो कंट्रीज़ हैं उनके बारे में, इसके साथ ही जितनी भी जल संधियाँ हैं उनसे सवाल पूछे जाते हैं। लोकेशन के साथ साथ एक बेसिक से इंडिया का इंट्रोडक्शन, या हम इसको यूँ कह सकते हैं कि फिजिकल डिवाइडेशन ऑफ इंडिया, कि इंडिया के किस प्रकार से फिजिकल पार्ट हैं। अगर देखें तो नॉर्थ में हिमालय हुआ, साउथ में गोंडवाना लैंड के अवशेष हुए, एंड ईस्ट में बहुत सारी पूर्वोत्तर पहाड़ियाँ हैं, एंड वेस्ट में रेगिस्तान है। तो इंडिया के ब्रॉड जो फिजिकल पार्ट हैं वो आपको बेसिक थोड़ा-थोड़ा आपको पता होना चाहिए। इसके साथ ही साथ क्लाइमेट, क्लाइमेट, इसके साथ drainage system and other soils, industry and minerals, ये आपके सारे इंडिया की ज्योग्राफी में इंपॉर्टेंट पार्ट्स हुए। इसके साथ अपन बात करें फिजिकल ज्योग्राफी की, तो फिजिकल ज्योग्राफी मतलब वर्ल्ड लेवल का ज्योग्राफी। इसमें एक तो यूनिवर्स यानी पूरी जो ब्रह्मांड की कहानी है, जिसमें आपका पूरा सौरमंडल, पूरे के पूरे ग्रह, उपग्रह, सारे के सारे पार्ट आपके इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। इसके साथ ही साथ नेक्स्ट जो आपका टॉपिक होगा वो आपका एयर सिस्टम, जिसको हम कहेंगे पवन तंत्र। पवन तंत्र से सवाल बहुत बार पूछे जाते हैं सीधे सीधे। अगर आपको एयर सिस्टम समझ में आ गया तो इसके साथ ही साथ आपको क्लाइमेट एंड पूरा का पूरा मानसून का सारे प्रक्रिया आपको समझ में आ जाएगी कि किस प्रकार से कौन से ऋतु में हवाएँ उठती हैं, बारिश करती हैं, कहाँ पर इसका फ़र्क पड़ता है। तो ये आपके फिजिकल ज्योग्राफी के दो पार्ट हैं फिजिकल ज्योग्राफी के। अब देखिए ये दो पार्टों में आपका कंप्लीट ज्योग्राफी इंक्लूड हो जाता है, जिसमें पर्वत, पहाड़, भूकंप, ज्वालामुखी सारा इसके अंदर समाहित हो जाता है। जब हम ज्योग्राफी क्लासेस स्टार्ट करेंगे तो आपको एक एक पॉइंट्स के बारे में डिटेल से कवर करा दिया जाएगा। फाइनली ये आपका ज्योग्राफी का पार्ट हुआ। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इंडियन पॉलिटी और उसमें भी बेसिक पार्ट आपका कॉन्स्टिट्यूशन का। परीक्षाओं में पॉलिटी से सवाल जनरली कभी कभार पूछ लिए जाते हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरीके से आज के एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिक्स क्या-क्या टॉपिक्स आते हैं जो परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन के बड़े-बड़े से बेसिक टॉपिक है, जिसमें एक तो है आपका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मतलब संविधान का इतिहास, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि 1773 टू 1947 कि भारत में जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आती है, यहाँ फैक्ट्रियाँ स्थापित हो जाती हैं और फाइनली 1770 में जब बंगाल में अकाल पड़ जाता है तो ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी को कंट्रोल करने की सोचता है ब्रिटिश पार्लियामेंट, और 1773 का वो पहला एक्ट था जिसके माध्यम से ईस्ट इंडिया कंपनी को कंट्रोल किया जाता है। 1773 के आफ्टर टाइम के अकॉर्डिंग बहुत सारे एक्ट्स पारित किए जाते हैं और 1917 तक 47 तक ये सिलसिला चलता रहता है। इस बीच में दो प्रकार का डिवाइडेशन होता है इंडिया में, कि दो प्रकार का रूल होता है ब्रिटिश का। फर्स्ट एक तो ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन होता है जो 1773 से लेकर 1857 तक रहता है, फिर सिपाही म्यूटनी हो जाता है। तो 1857 के बाद से लेकर 1947 तक जो शासन चलता है वो ब्रिटेन की महारानी का शासन है, मतलब क्राउन का रूल है। इसके बाद अगला टॉपिक जो कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल होता है वो मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, कि भारत में संविधान का निर्माण कैसे हुआ है। तो 1946 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक लगभग तीन साल में, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनके तैयार हुआ था, जिसपे विश्व के लगभग 60 देशों का प्रभाव है। यानी हम यूँ कह सकते हैं कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन पूरे वर्ल्ड के कंट्रीज जो हैं उनका समाहित एक रूप है, बट सारा का सारा चेंजेस है। सेम टू सेम हमने किसी भी कंट्री से कोई भी चु-, चु-, चुराया नहीं है। और फाइनली तीन साल का जो इतिहास है, इस तीन साल के इतिहास से बहुत अच्छे सवाल परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं कई बार। इसके बाद बचता है फीचर्स। फीचर में हम बात करें तो प्रियम्बल।
एक तो प्रस्तावना, इसके अलावा fundamental rights, directive principle of state policy and fundamental duties, amendments, ये भारत के संविधान की मुख्य विशेषताएँ हैं। तो ये फीचर्स में इंक्लूड हो जाते हैं। इसके बाद आता है गवर्नमेंट, कि इंडिया में गवर्नमेंट का फंक्शनिंग क्या है। तो देखिए इंडिया में तीन प्रकार की गवर्नमेंट है। एक तो हम कहेंगे यूनियन गवर्नमेंट या central government, and second state government, and third local government. Central government और स्टेट गवर्नमेंट का प्रावधान मूल संविधान में था, लेकिन 1992 के बाद लोकल गवर्नमेंट का प्रावधान सामने को आता है। तो इस प्रकार से आज तीन प्रकार की गवर्नमेंट सामने है। इसके बाद संविधान में बसते हैं आपके आर्टिकल्स, और ये सारे के सारे जो पार्ट हुए आपके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हुए। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिकली बड़े-बड़े पार्ट हैं। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज से भी सवाल आते हैं कई बार कि ऐसे डिपार्टमेंट जिनका संविधान बनने के समय निर्माण हो गया था वो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है, जैसे यूपीएससी हुआ, अटॉर्नी जनरल हुआ, इलेक्शन कमीशन हुआ। इसके साथ ही साथ नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कि ऐसी बॉडीज जिनका निर्माण संविधान बनने के बाद हुआ है तो वो आपके नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में आ जाते हैं। और इस प्रकार से देख, देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में भी आपके खासे पॉइंट्स हैं जो परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं अगला जो पार्ट है आपका इकोनॉमिक्स का, कि इकोनॉमिक्स में किस प्रकार से सवाल आते हैं। देखिए इकोनॉमिक्स में एक तो जनरली सवाल आते हैं बेसिक इकोनॉमिक्स के। बेसिक इकोनॉमिक्स में आपको शब्दावलियों का पता होना चाहिए कि कौन से शब्द का मतलब क्या है। जनरली कई बार सवाल इन नेशनल इनकम को लेकर और एनएनपी जीडीपी से लेकर सवाल आ जाते हैं सीधे सीधे से। इसके बाद आपका है बैंकिंग। बैंकिंग में स्पेशली आरबीआई के जो भी फंक्शंस हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट हैं, और इसके साथ आपका बचता है बजटिंग। तो बजटिंग जो आपका करंट होगा, जैसे मान लो आपका एग्जाम अभी 2020 में होगा तो फरवरी का बजट आपका वेरी इंपॉर्टेंट होगा। तो इस प्रकार से इकोनॉमिक्स के भी आपके तीन पार्ट हुए। और स्पेशली मैं ये कहना चाहूँगा कि बैंकिंग में जो आपका चेंजेज हुआ है, सबसे बड़ा चेंजेस वो नोटबंदी का हुआ है। मतलब इंडियन जो करेंसी है, ये करेंसी पे आप खास ध्यान रखिएगा कि मोदी गवर्नमेंट ने जो एक्शन लिया था नोटबंदी का, उसमें सारी करेंसी को चेंज कर दिया था। जैसे 2000 का नोट हुआ, इसके साथ ही साथ 500 का नोट हुआ, 200 का, 100 का, 50 का, 20 का, 10 का, इस प्रकार से बहुत सारे नोट अब इन नोट में जो परीक्षाओं में सवाल पूछ ले जाते हैं, एक तो जनरली नोट की साइज़ को लेकर कई बार सवाल आते हैं। नोट की साइज़ क्या है, नोट के पीछे जो इंडिकेशन दिया हुआ है, जैसे मंगलयान का दिया है या लाल किले का दिया है, रानी की बाव का दिया है, तो जो रानी की बाव का या फिर मंगलयान का जो ऐसे इंपॉर्टेंट आपको इंडिकेशन दे रखे हैं, उन इंडिकेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि वो क्या था। जैसे मान लो लाल किले का क्वेश्चन आ गया कि लाल किले का जो इंडिकेशन है किस नोट के पीछे है, लाल किले को किसने बनवाया था, तो इस प्रकार के सवाल आपके करेंसी से जुड़े हुए हैं और वो आपके इकोनॉमिक्स में आते हैं। इस प्रकार से पुराने एग्जाम्स में देखें तो कई बार फाइव ईयर प्लानिंग के सवाल भी आते हैं। एंड फाइनली एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री का जो मसला है वो आपका ज्योग्राफी में कवर हो जाएगा। तो next we can discuss about next topic environment. देखिए एनवायरनमेंट में अगर स्टडी के अकॉर्डिंग देखें तो एक तो एनवायरनमेंट का जो आपका पार्ट है वो है इकोलॉजी का, एक पार्ट है आपका एनवायरनमेंट, एक आपका है क्लाइमेट चेंज और एक है आपका एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंस। कॉन्फ्रेंस में एक तो इंडिया में ऑर्गेनाइज हुए जो एंड अब्रॉड जो इंडिया से बाहर कॉन्फ्रेंसेज हुए हैं, तो यहाँ से आपके सवाल आते हैं। देखिए इकोलॉजी, इकोलॉजी का बेसिक कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए कि इकोलॉजी है क्या, इकोसिस्टम है क्या। तो इकोलॉजी से बेसिक कई बार सवाल आ जाते हैं। जनरली एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में मोस्ट ऑफ सवाल पॉल्यूशन को लेकर आते हैं, तो environment pollution is a very important. And finally climate change कि जलवायु में परिवर्तन जो देखने को मिल रहा है कि किस प्रकार से मानवीय गतिविधियों के देखते हुए जलवायु पूरी तरीके से बदलती नजर आ रही है। और फिर बचता है आपका एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंसेज इंडिया और इंडिया से बाहर के। तो इस प्रकार से हम देखें तो एनवायरनमेंट पे आपके चार सेगमेंट हुए। अब नेक्स्ट जनरली जो परीक्षाओं में एक सेगमेंट और बचता है वो आपका है कंप्यूटर का। देखिए कंप्यूटर का सेगमेंट हाल ही की एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट आता है कि कंप्यूटर में एक तो बेसिक्स आपको पता होना चाहिए कि कंप्यूटर है क्या, तो जनरली उसका सवाल कभी नहीं आता है, लेकिन जनरल आपको पता होगा तो ही आपका आगे के पॉइंट्स से आप कोरिलेट कर पाएंगे। इसके बाद बचता है मेमोरी यूनिट, कि कंप्यूटर में जो मेमोरी का टाइप है, जैसे रैम रोम का जो पार्ट है वो भी आपको पता होना चाहिए। और नेक्स्ट इंटरनेट, परीक्षा में इंटरनेट से कई सारे सवाल सीधे सर्च इंजन से पूछ ले जाते हैं, तो ये आपका इंटरनेट का पार्ट हुआ। एंड फाइनल बचता है आपका फुल फॉर्म्स।
कि कंप्यूटर में जो पार्ट यूज होते हैं उनके फुल फॉर्म्स क्या होते हैं। तो परीक्षा में कंप्यूटर ज़्यादा हाईलाइट नहीं पढ़ना है, बेसिक्स कंप्यूटर पढ़ना है और generally most of exams computer based हैं तो आपको थोड़ा पता होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपने देखा कि कम पूरे के पूरे इंडिया के सेगमेंट में बड़े-बड़े सब्जेक्ट हैं और बड़े-बड़े सब्जेक्टों का कंप्लीट पार्ट है, कोई भी ऐसा पार्ट नहीं है जिसको अपन छोड़ सकें। तो फाइनली India G.K. को कवर करने के लिए आपको एक बहुत ही प्लान्ड स्ट्रेटजी की ज़रूरत है और उस स्ट्रेटजी में अगर आप फाइनली एक एक पॉइंट्स को भी कवर करेंगे तो लगभग आपको तीन या चार महीने चाहिए पूरे इंडिया को कवर करने के लिए। वर्तमान एग्जाम्स में अगर देखा जाए तो India part is a very important part, इसके किसी भी सेगमेंट को आप छोड़ नहीं सकते क्योंकि परीक्षाओं में एक नंबर भी वेरी इंपॉर्टेंट होता है सिलेक्शन के लिए। तो फाइनली मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आपके ये जितने भी मैंने आपको अभी आपको पॉइंट वाइज सिलेबस बताए हैं उन सारे पॉइंट्स के सिलेबस आपको डे बाय डे अवेलेबल हो जाएंगे यूट्यूब पे। तो फाइनली आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड फाइनली जो भी नए वीडियोस डाले जाएंगे वो आपको अपडेट होते रहेंगे टाइम के अकॉर्डिंग। Thank you, welcomes.